नमस्कार दोस्तो आज इस वीडियो में आप लोग देखेंगे कुछ ऐसी सड़के जिनने देखने के बाद आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे तो बने रहे इस वीडियो में आकरी तक और इस वीडियो के एक लाइक जरूर से कर दीजेगा दोस्तो जपान में एक ऐसा हे वे जो कि बिलडियो के साथे माले से होकर गुजरता है लेकिन आज हम आपको एक ऐसा railway track दिखाएंगे जो जपान की तरह बिल्डियो के साते फ्लोर से होकर गुजरती है जो कि चाइना में है आपको बता दो कि चाइना की ये लोकल मोनो ट्रेन है हैरी प्रिगेर्सन इंटोचेंज लास एंजलेस में बना ये रोड सर चकरा देने वाला है इसे पहली बार देखने में ऐसा लगता है कि दुनिया की सारी सडकी यहीं पर आकर मिलती है उपर से देखने में ये रोड बहुत ही कुपसूरत लगता है इसका शांदार व्यो किसी का भी दिल जीत लेता है रोड और गाड़ियों का ऐसा नजारा शायद ये आपने पहले कभी देखा हो यहाँ पर रोज लाकों के गिंती में गाड़िये गुजरती है इसके बावजूत भी यहाँ पर एक्सिडेंट बहुत ही कम आपको देखने को मिलते है अगर आपने इस रोड को पहले कभी देखा हो तो हमें नीचे कॉमेंट करकर ज़रूर बताए अब दोस्तों आप दुनिया के कुछ ऐसे बच्चों से मिलने वाल है जिनने पढ़ने के लिए अपने जान जोक्यों में डाल कर स्कूल जाना पड़ता है लेकिन दोस्तों आप विश्वास नहीं कर पाएंगे कि दुनिया में एक ऐसा भी स्कूल है आप इस वीडियो को खुद ही देख सकते हैं कि कैसे बच्ची इस रस्ची के सारे नदी को पार करते हैं अगर दोस्ते रस्ची टूट जाये तो बच्चों को क्या हाल होगा क्या आपने अपने जिनने कभी ऐसा स्कूल देखा है दोस्तों आपकी सरकार को इन बच्चों के लिए जल्दी से एक नए ब्रिज बनवाना चाहिए इसके लिए आपकी क्या राए है हमें नीची कॉमेंट करकर जरू बताएं हंटिंग ब्रिज स्पेन के अंड़रों में बना ये ब्रिज दुनिया के खतरनाग ब्रिजों में से एक है इस ब्रिज पर जब लोग अपना पैर रखते हैं तब उनके पैर लटखडाने लग जाती है ये ब्रिज सौ या दोसो साल पुराना है इस हंटिंग ब्रिज पर चलना अपने जान को हतेली पर रखर चलना होता है दोस्तों इस ब्रिज पर चलते हुए अच्छे अच्छे लोग की हालत खराब हो जाती है इस ब्रिज को बिना सेफटी के पार करना किसी पागलपन से कम नहीं है पॉंटे टेबिटेनो कैसना दोस्तों यह जगा बेहेदी डरावनी है जमीन से हजार फीट की उचाई पर बनाएगे यह ब्रिज दुनिया के सबसे खतानाग ब्रिज में से एक है इस ब्रिज को देखने के लिए लोग अपने जान को हतेली पर रकर आते हैं दोस्तों इस पतले ब्रिज पर चलते वक्त लोगों के रौंटे खड़े हो जाते हैं इस बात को जानने के बाद आपका दिल धाड़कना शुड़ो सकता है दोस्तों क्योंकि इस ब्रिज पर चलने के लिए केवल आपको एकी रस्टी का सारा लेना पड़ता है। लेकिन जरा सोचिए कि अगर ये भी रस्टी टूट गए तो चलने वाले का क्या हालूग। इतना कतरनाक होने के बावजूद भी लोग हजारों की संख्या में यहां आते हैं। दोस्तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आयो तो वीडियो को लाइक, शेयर, कॉमेंट जरूर कीजिएगा। और हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके अल का बटन जरूर दबाएगा। और थैंक ये वर वाचिंग दिस वीडियो।